हाय गाइस, तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से बिल्कुल फ्री में आप लोग लाइफ टाइम के लिए फ्री विंडो RDP क्रिएट कर सकते हो और इसके लिए आपको किसी भी क्रेडिट, डेबिट या फिर किसी भी पेमेंट मेथड की ज़रूरत नहीं है। आपको एक सिंगल रुपए की पेमेंट भी नहीं देनी है। और यहाँ पे जो स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगी अप्रोक्स आपको 16 कोर के सीपीयू, 6 जीबी की रैम एंड 100 जीबी की स्टोरेज देखने को मिल जाती है और फास्ट इंटरनेट के साथ। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज हम हर मंथ के अंदर 2 या 3 RDP की वीडियोस फ्री पोस्ट करते रहते हैं ताकि उससे आप लोग कुछ सीख सकें। और अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने उन फ्रेंड के साथ जो कि फ्री RDP सर्च कर रहे हैं लाइफ टाइम के लिए बिना एक रुपया खर्च किए। तो चलिए दिखाता हूँ कैसे करना है। तो उससे पहले आप लोगों ने इस वेबसाइट पर आ जाना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट पे इन दोनों जगह देखने को मिल जाएगा, वहां से आप लोग चेक कर सकते हो। वेबसाइट का नाम है free R D P S server for lifetime और यहाँ पे आप लोग अपना जो फ्री विंडो RDP है लाइफ टाइम के लिए बना सकते हो। यहाँ पे साइन अप करने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा आप लोगों को प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी, कोई क्रेडिट, डेबिट कार्ड या फिर कोई भी पेमेंट मेथड ऐड नहीं करना है और वन क्लिक में आप लोग अपना सर्वर लॉन्च कर सकते हो। प्री इंस्टॉलेशन में आपको Chrome browser and Firefox and Brave देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएंगी जैसे कि अल्ट बालाजी वगैरह। बाकी डिस्क्रिप्शन आप लोग पढ़ सकते हो अगर आप चाहते हो। तो सिंपल हम लोग चलते हैं और सर्वर अपना क्रिएट करते हैं। उसके लिए आप लोगों को स्टार्ट फ्री ट्रायल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ट्राई फॉर फ्री के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेगी, स्टार्टअप वर्सेस एजेंसी। तो स्टार्टअप के अंदर अगर आप अपना अकाउंट क्रिएट करते हो तो यहाँ पे आपको कोई एडमिन एक्सेस देखने को नहीं मिलेगा, मतलब आप अपनी खुद की कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं कर सकते हो। उसके अलावा 10 प्लस प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी, फिफ्टी जी बी की आपको एस एस डी स्टोरेज देखने को मिल जाती है। और वहीं बात करें इंटरनेट की तो आपको टेन जी बी का बैंडविड्थ देखने को मिल जाता है, मतलब दस जी बी डाटा आप लोग यूज़ कर सकते हो। शेयर्ड आई पी रहेगा, प्राइवेट आई पी नहीं रहेगा। तो ये चीज़ आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा ध्यान देनी है, बिकॉज मतलब ये आई पी सेम लोग, बहुत सारे लोग एक टाइम पे यूज़ कर रहे होंगे। और विंडो 2019 का सर्वर देखने को मिल जाता है। वहीं एजेंसी की बात करें तो फुल एडमिन एक्सेस आपको देखने को मिलता है। इंस्टॉल योर ओन एप्लीकेशन, यानी कि आप खुद की एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हो। अनलिमिटेड एनवीएमई स्टोरेज देखने को मिलती है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ देखने को मिलती है, वन डेडिकेटेड आईपी देखने को मिलता है, टेन प्लस जो आपको विंडोज़ देखने को मिलती है जैसे कि लिनक्स हो गया, उबंटू हो गया या फिर विंडोज़ के सर्वर हो गए, तो वो सब आप लोग क्रिएट कर सकते हो। और अगर आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हो तो आप लोग Kamatera परफॉर्मेंस क्लाउड के ऊपर रीडायरेक्ट हो जाते हो। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं बताया हुआ कि ट्रायल के अंदर किस तरीके से साइन अप करना है। और अगर आप लोग डायरेक्टली यहाँ से अकाउंट बनाते हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा। तो इस चीज़ से बचने के लिए मैंने YouTube के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना के डाली हुई है Kamatera क्लाउड के ऊपर, ठीक है, जिसमें आपको बताया हुआ है कि फ्री ट्रायल कैसे लेना है और यहाँ पे आप लोगों को किस तरीके से विंडो सर्वर क्रिएट करना है। और उसका जो फ्री ट्रायल वाला हंड्रेड डॉलर्स का लिंक होगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, तो आप लोग वो जाके चेक कर सकते हो और अपना अकाउंट बना सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल के लिए हम लोग इसे अवॉइड करते हैं और यहाँ से अकाउंट बनाने का कोई फ़ायदा भी नहीं है, बिकॉज हमें ट्रायल के अंदर हमें नहीं पता कि क्या देखने को मिलेगा क्या नहीं देखने को मिलेगा। तो मेक श्योर ये वाली वीडियो जाके आप लोग चेक कर लेना और जो इसके डिस्क्रिप्शन में या कमेंट पिन में लिंक होगा उस वीडियो और लिंक से आप लोग जो अपना अकाउंट है वो बना सकते हो, ठीक है। तो अब वापस आते हैं हम लोग उस वेबसाइट के ऊपर। अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से आप लोगों ने बिल्कुल फ्री में लाइफ टाइम वाला जो सर्वर है वो क्रिएट करना है। तो फिलहाल हम लोग इसको करते हैं बैक, और इसको बैक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को लॉन्च योर ऐप के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों को यूज़र नेम एंड पासवर्ड देगा, जो कि आप लोगों ने चेंज नहीं करना है, लॉन्च योर ऐप के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोगों को अपना user name and password enter करना है, तो वही पुराना वाला वहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हो। तो इसको कॉपी कर लेते हैं ट्रायल एंड यहाँ पे लाके पेस्ट करते हैं एंड इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे लाके पेस्ट करते हैं, लॉगिन पे क्लिक करते हैं। अब आप लोगों को कोई RDP वगैरह कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ये डायरेक्टली आपको कनेक्ट कर देगा आपके विंडोज सर्वर के साथ। तो देखो यहाँ पे हमारा जो विंडोज सर्वर है वो कनेक्ट हो चुका है। इसमें से आप लोग कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो जो भी आप लोगों को अच्छा लगे। मैं यहाँ पे वन आवर के लिए सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑलरेडी मे भी कोई ये सर्वर चला रहा था और बीच में डिस्कनेक्ट होकर हमारे पास आ चुका है, ठीक है। तो इसी तरीके से ये चीज़ वर्क करती है बिकॉज ये बिल्कुल फ्री है। अब मैं यहाँ पे आपको इसकी सिस्टम स्पेसिफिकेशन वगैरह चेक करवा देता हूँ। अगर आप लोग जाओगे अबाउट योर पीसी के अंदर, तो अगर इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसकी स्पेसिफिकेशन। यहाँ पे आपको A M D E Y C P U के आपको सिक्सटीन कोर के processor two point seven nine giga hertz के सिक्स जी बी की रैम आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। और चलो अब मैं इसके और दिखाता हूँ। तो अगर हम लोग क्रोम को ओपन करते हैं और इंटरनेट स्पीड वगैरह टेस्ट करवाता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कोई इससे हमारे से पहले ये वाला ब्राउज़र इस्तेमाल कर रहा था और मे बी उसने अपनी यहाँ पे जीमेल वगैरह भी लॉगिन की है, ठीक है। तो एक बार हम लोग गूगल डॉट कॉम ओपन करते हैं तो ये लैंग्वेज भी कुछ डिफरेंट है, अरबिक लैंग्वेज है। आप चाहे तो लैंग्वेज वगैरह चेंज कर सकते हो, बट मुझे नहीं करना है जस्ट बिकॉज मैं आप लोगों को डेमो दे रहा हूँ। तो यहाँ पे ऑलरेडी किसी ने अपनी आईडी लॉगिन की थी, जिसे नहीं पता होगा कि ये जो सर्वर होते हैं वो शेयर्ड होते हैं, मतलब थोड़े टाइम बाद स्विच होते रहते हैं। तो कोई यूसुफ नाम का पर्सन था जिसने ये जो अपना अकाउंट है यहाँ पे लॉगिन किया हुआ, तो हम उसका जीमेल या YouTube सब कुछ चेक कर सकते हैं यहाँ से, बट मैं नहीं करने वाला हूँ बिकॉज किसी का प्राइवेट सामान होगा। तो ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान देनी है कि अगर आप लोग इसके ऊपर अपना अकाउंट बना रहे हो और मतलब आप लोगों ने कोई भी अपनी जो पर्सनल डिटेल है यहाँ पे लॉगिन नहीं करनी है, ना ही अपलोड करनी है, जैसे Facebook या फिर जीमेल वगैरह यहाँ पे लॉगिन नहीं करना है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे आपको इंटरनेट की स्पीड वगैरह टेस्ट करवाता हूँ। तो स्पीड टेस्ट में जाते हैं और स्पीड टेस्ट बाय ओखला पे क्लिक करते हैं। तो अब हम लोग इसकी स्पीड टेस्ट करते हैं। अब इन लोगों ने बताया था टेन जी बी बी एस के पास, सॉरी टेन जी बी तक का आप लोगों को इंटरनेट एक्सेस देखने को मिलता है। तो इस पर हम लोग क्लिक करते हैं एल ओ एस के ऊपर और इसकी स्पीड वगैरह देखते हैं। तो स्पीड आप लोग देख सकते हो अप्रोक्स अप्रोक्स आपको one eighty seven M B B S के आसपास डाउनलोडिंग की और उतनी ही आप लोगों को आसपास अपलोडिंग की देखने को मिल जाती है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक बारी चेक करता हूँ ये जो अकाउंट ओपन है इस क्या क्या इन लोगों ने यूज़ किया है। तो हम लोग YouTube के ऊपर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हो उसका जो पर्सन का यहाँ पे YouTube चैनल भी ओपन है, ठीक है। अगर हम लोग उसके YouTube स्टूडियो में जाते हैं तो उसका YouTube स्टूडियो भी यहाँ पे चल रहा है। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे कुछ करने वाला नहीं हूँ बिकॉज मुझे इसकी ज़रूरत भी नहीं है, तीन सब्सक्राइबर के साथ क्या ही करेंगे, ठीक है। अब मैं आपको इसकी स्टोरेज वगैरह चेक करवाता हूँ, इसके अंदर हमें स्टोरेज कितनी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं और दिस पीसी के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अप्रोक्स हंड्रेड जी बी के आसपास अवेलेबल स्टोरेज देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो आप चाहे तो यूज़ कर सकते हो इसे।
तो यही था आज की वीडियो में। होपफुली आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अब मेरे पास बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि कोई ऐसी RDP बनाओ विंडो की जहाँ पे हमें क्रेडिट या debit card भी लिंक ना करना पड़े, लाइफ टाइम भी चलती रहे और विंडो की भी हो। तो गाइस यही सीन होता है कि जो ऐसी RDP होती है ये पब्लिक RDP होती है, बिकॉज जो आपको कंपनी पैसा प्रोवाइड कर रही है वो होस्टिंग का पैसा हो गया, जो सर्वर की कॉस्ट होगी वो कहाँ से निकालेगी, ठीक, उसे भी हर मंथ की जो आगे वाली कंपनी होगी उसे पे करना होता है। तो ये आप लोगों का डेटा उठाते हैं, देन आगे उसे सेल करते हैं और वहाँ से अर्निंग करते हैं और थोड़ी बहुत ही अर्निंग एड से करते हैं। तो मतलब फ्री में तो इसी तरीके से पॉसिबल है, अदरवाइज़ आप लोग अगर पेड में जाना चाहते हो या फिर फ्री के जो ट्रायल है अच्छे तरीके से यूज़ करना चाहते हो, प्राइवेट में यूज़ करना चाहते हो, तो आप लोग Kamatera परफॉर्मेंस क्लाउड चेक कर सकते हो। उसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वीडियो का, आप लोग जाके वो वीडियो देख सकते हो। अच्छे तरीके से अपना खुद का प्राइवेट सर्वर बना सकते हो। प्राइवेट सर्वर में क्या होता है, जो आपका डेटा रहता है वो सेव होता है, बट इस तरीके से अगर आप करोगे तो फिर वो लीक हो जाएगा कहीं पर भी और आप लोग अपना YouTube चैनल वगैरह या फिर आपकी Facebook या Instagram आईडी वो खो दोगे, ठीक है। बहुत सारे क्रिएटर नहीं बताते हैं, वो डायरेक्टली वीडियो बना देते हैं और बोलते हैं फटाफट से ही जाके ज्वाइन कर लो और अपना जो अकाउंट है बनाओ एंड यूज़ करो, बट वो डेटा सभी लीक हो जाता है। बट मैं ऐसा नहीं करता हूँ, इस वजह से मैं ऐसी वीडियो बनाता ही बहुत कम हूँ। बट इन केस अगर हमारे पास टॉपिक आता है तो फिर हम लोग वीडियो बना के दिखा देते हैं। तो होपफुली आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर कुछ और जानना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.